Hello Everyone Welcome to Cash Kitchen आज हम बनाएगे Chinese इडली गुत्के यह बहुत ही easy और जल्दी बनने वाली रेसिपी है और यह बहुत ही tasty हूती है यह रेसिपी मेने mehr leftover इडली से बनाई है अगर आपको मेरी पथाई पासंदाए तो प्लीज भीस इसे लाइक करें और शेयर करें अगर आप मेरी चैनल पे पहली बारा है तो क्याश किचन को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें इससे आपको मेरी न्यू रेसिपीस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी चानिज इडली गुट के बनाने के लिह में चाहिए लेप्ट ओवर इडली या फिर आप ट्रेश इडली भी ले सकते हैं पंद्रा उसको पीसेज में काट लें प्याज एक इसको क्यूप में काट लें शिमला मिर्च एक इसे भी क्यूप में काट लें आटन स्वीट सॉस दो शीजवन चटने, दो टी स्कून, सफेद तिल, दो टी स्कून, टेल, एक केबल स्कूल, सबसे पहले एक कड़ाई में तेल गरम करें, अब उसमें प्याल ज्राल दें, और उसे एक मीनद तक स्टर करें, अब उसमें खेबना मिर टालें और उसे भी स्टर कर लें, अब उसमें शीजवन चटने, और होट और स्टर कर अच्छे से मिक्स कर लें, अब इसमें इडली जालें, और उन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लें, अब इसमें तेब्डाल दालें और उसे अच्छे से मिक्स कर्लिक्स, अच्छे से वी शीज़का करने, दीजिए चाइनीज इडली गुट के प्यार है इसे सर्विंग बोल में निकाल लें और इंजॉय करें करें प्यार है इसे सर्विंग इसे सर्विंग और इंजॉय करें